नमस्कार, GK GS Manthan channel में आपका स्वागत है। मैं पप्पू सर। आज Pedagogy यानी शिक्षण शास्त्र से संबंधित 40 प्रश्न को प्रस्तुत किया जा रहा है। प्रश्न संख्या एक है, विद्यालय में एक से अधिक भाषाओं का शिक्षण ए बहुभाषिकता और राष्ट्रीय सद्भाव का प्रसार करता है, <clears throat> बी व्यवहारिकता नहीं है, सी जटिल समस्याएं उत्पन्न करता है, डी अनेक भाषाओं के शिक्षकों के रोजगार को बढ़ावा देता है। तो इसका सही उत्तर है ए बहुभाषिकता और राष्ट्रीय सद्भाव का प्रसार करता है। अगर एक विद्यालय में एक से अधिक भाषाओं का शिक्षण दिया जाए तो इससे अनेक भाषा और राष्ट्रीय सद्भाव का प्रचार होता है। प्रश्न संख्या दो है, जब एक बावर्ची खाना पकाते समय खाने को चखता है तो वह डैश के समान है। ए सीखने के रूप में आकलन, बी आकलन और सीखना, सी सीखने का आकलन, डी सीखने के लिए आकलन। तो इसका सही उत्तर है डी सीखने के लिए आकलन। अगर कोई खाना बनाने वाला खाना पकाते समय खाना को चखता है तो वह सीखने के लिए आकलन के बराबर है। प्रश्न संख्या तीन है, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी सीखने के रूप में आकलन को बढ़ावा देते हैं। ए पढ़ाए गए विषय पर मनन करने के लिए शिक्षार्थियों को कहना, बी जितनी संभावना हो शिक्षार्थियों का लगातार परीक्षण लेना, सी शिक्षार्थियों को आंतरिक पृष्ठपोषण लेने के लिए कहना, डी अक्सर ले अवसर लेने हेतु शिक्षार्थियों के लिए एक सुरक्षित वातावरण का निर्माण करना। तो इसका सही उत्तर है बी जितनी संभव हो शिक्षार्थियों का लगातार परीक्षण लेना। प्रश्न संख्या चार है, सांस्कृतिक तथा भौतिक भाषिक रूप से वैविध्यपूर्ण कक्षा में यह निश्चित करने के लिए कि पहले की शिक्षार्थी विशिष्ट विशिष्ट शिक्षा वर्ग में आता है या नहीं, एक शिक्षक को करना चाहिए। ए पारंगत मनोवैज्ञानिकों का उपयोग, बी वातावरणीय कारकों को अप्रभावी बनाने के लिए बच्चों को अलग कर देना चाहिए, सी माता पिता को इसमें सम्मिलित नहीं करना चाहिए क्योंकि उनके पास अपना कार्य होता है, डी अक्षमता स्थापित करने से पहले शिक्षार्थी की मातृभाषा का मूल्यांकन करना चाहिए। तो इसका सही उत्तर है डी अक्षमता स्थापित करने से पहले शिक्षार्थी की मातृभाषा का मूल्यांकन करना चाहिए। प्रश्न संख्या पाँच है, प्रतिक्रिया का विलोप होना निम्नलिखित में से किसके बाद अधिक कठिन है? ए दंड, बी मौखिक भर्त्सना, सी आंशिक पुनर्बलन, डी निरंतर पुनर्बलन। तो इसका सही उत्तर है सी आंशिक पुनर्बलन। प्रतिक्रिया का जो है वो विलोप होना आर्थिक पुनर्बलन आंशिक पुनर्बलन के बाद कठिन है।
प्रश्न संख्या छः है, एक समावेशी विद्यालय डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी प्रश्नों पर मनन करता है। ए, क्या हम विशेष बालक को बेहतर देखभाल उपलब्ध कराने के लिए उचित तरीके से उन्हें सामान्य से अलग करते हैं? बी, क्या हम शिक्षार्थियों की विविध आवश्यकता को पूरा करने के लिए युक्तियां अपनाते हैं? सी, क्या हम यह विश्वास करते हैं कि सभी शिक्षार्थी सीख सकते हैं? डी, क्या हम अधिगम योग्य परिवेश की योजना बनाने और उसे प्रदान करने के लिए समूह में कार्य करते हैं? तो इसका सही उत्तर है ए, क्या हम विशेष बालक को बेहतर देखभाल उपलब्ध कराने के लिए उचित तरीके से उन्हें सामान्य से अलग करते हैं। प्रश्न संख्या सेवन है, निम्नलिखित में से किसका मिलान उचित है यानी सही है? ए, सामाजिक विकास वातावरण, बी संवेगात्मक विकास परिपक्वता, सी शारीरिक विकास वातावरण, डी संज्ञानात्मक विकास परिपक्वता। इसका सही उत्तर है ए, सामाजिक विकास वातावरण, ये मिलन जो है सही है। प्रश्न संख्या आठ है, निम्नलिखित में से कौन सा लिंग मूलक भेदभाव प्रदर्शित करता है? ये लड़कियां उन तमाम कार्यों को कर सकती है जो एक लड़का कर सकता है। बी लड़कियों को लड़का के समान अवसर मिलने चाहिए। सी लड़कियां लड़कों से ज़्यादा मेधावी होती है। डी लड़कियां केवल घर के कामकाज कर सकती है। इसका सही उत्तर है डी लड़कियां केवल घर के कामकाज कर सकती है। ये लिंगमूलक भेदभाव को प्रदर्शित करता है, लड़का और लड़की के बीच भेदभाव को। प्रश्न संख्या नौ है, भाषा में रचनात्मक आकलन का सर्वाधिक बेहतर उदाहरण है। ए प्रश्नों के उत्तर लिखवाना, बी इकाई परीक्षा लेना, सी बच्चों को अपने खट्टे मीठे अनुभव लिखने के लिए कहना, डी श्रुत लेखन। तो इसका सही उत्तर है सी बच्चों को अपने खट्टे मीठे अनुभव लिखने के लिए कहना। ये भाषा में रचनात्मक आकलन का सबसे बेहतर उदाहरण है। प्रश्न संख्या दस है, सीबीएसई शिक्षार्थियों के लिए व्यक्तिगत गतिविधियों के स्थान पर सामूहिक गतिविधियों की संस्तुति करती है। ऐसा करने के पीछे विचार हो सकता है। ये विद्यालयों के पास उपलब्ध समय को प्रासंगिक बनाना, जबकि उनमें से अधिकांश के पास व्यक्तिगत गतिविधियों के लिए पर्याप्त समय नहीं होता। बी गतिविधि की ढांचागत लागत को कम करना। सी व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा के प्रति नकारात्मक संवेदात्मक प्रतिक्रियाओं से उबारना जो संपूर्ण अधिगम पर सामान्यीकृत हो सकती है। डी प्रत्येक शिक्षार्थी के स्थान पर समूह में अवलोकन द्वारा शिक्षक को सरल बनाने के लिए। इसका सही उत्तर है सी व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा के प्रति नकारात्मक संवेगात्मक प्रतिक्रियाओं से उबारना जो संपूर्ण अधिगम पर सामान्यीकृत हो सकती है।
प्रश्न संख्या ग्यारह है, शिक्षा प्राप्त करने के जिस चरण में एक बच्चा भावपूर्ण समस्याओं और बहुत परिकल्पनाओं को उत्पन्न करने में समर्थ हो जाता है। ये ठोस क्रियाएं, बी संवेदी क्रियाकलाप अवधि, सी पूर्व परिचलात्मक अवधि, डी औपचारिक क्रियाएं। तो इसका सही उत्तर है बी संवेदी क्रियाकलाप अवधि। प्रश्न संख्या बारह है, किशोरावस्था की उम्र निम्न में से किसके बीच होती है? ए ग्यारह से अठारह वर्ष, बी तेरह से अठारह वर्ष, सी तेरह से सोलह वर्ष, डी सत्रह से बीस वर्ष। तो इसका सही उत्तर है बी किशोरावस्था जो है वो तेरह से अठारह वर्ष है। प्रश्न संख्या तेरह है, अभिजात समूह कब तैयार होते हैं? ए शैशव काल में, बी उत्तर बचपन में, सी किशोरावस्था में, डी प्रारंभिक बचपन में। तो इसका सही उत्तर है सी अभिजात समूह जो है वो किशोर अवस्था में तैयार होते हैं। प्रश्न संख्या चौदह है, बच्चों के विकास के किस चरण के दौरान सृजनात्मकता और कल्पना शक्ति अत्यधिक प्रबल होती है? ए शैशव जीरो से दो, बी प्रारंभिक बचपन दो से छः वर्ष, सी मध्य बचपन छः से दस, डी प्रारंभिक किशोरावस्था चौदह से अठारह। तो इसका सही उत्तर है सी मध्य बचपन छः से दस वर्ष की उम्र जो होती है उसमें सृजनात्मकता और कल्पना शक्ति बच्चों में अत्यधिक होती है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, किसका अभिप्राय अपने व्यवहार को नियंत्रित करने से है? ए आत्मनियंत्रण, बी आत्मनुदेश, सी आत्म प्रबलन, डी आत्म अभिव्यक्ति। तो इसका सही उत्तर है ए आत्मनियंत्रण का अभिप्राय जो है वो अपने व्यवहार को नियंत्रित करने से है। प्रश्न संख्या सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बच्चे के विकास में परिवेश की भूमिका का समर्थन करता है? एक समान जुड़वा बच्चे जिनका पाल, लालन पालन भिन्न घरों में हुआ है, उनकी बुद्धि उपलब्धि बुद्धि लब्धि जीरो पॉइंट सेवन फाइव के समान उच्च है। बी शारीरिक रूप से स्वस्थ बच्चे अक्सर नैतिक रूप से अच्छे पाए जाते हैं। सी कुछ शिक्षार्थी सूचनाओं का जल्दी प्रक्रमण करते हैं जबकि उसी कक्षा के अन्य विद्यार्थी ऐसा नहीं कर पाते। डी पिछली कुछ दशाब्दियों में बुद्धि लब्धांक परीक्षा में शिक्षार्थियों के औसत प्रदर्शन में लगातार वृद्धि हुई है। इसका सही उत्तर है डी पिछली कुछ शताब्दियों में वृद्धि लब्धांक परीक्षा में शिक्षार्थियों के औसत प्रदर्शन में लगातार वृद्धि हुई है। प्रश्न संख्या सेवनटीन है।
डिसलेक्सिया है एक प्रकार का। ए सोच अवरोधक, बी मानसिक अवरोधक, सी शारीरिक अवरोधक, डी भाषा अवरोधक। तो इसका सही उत्तर है ए सोच अवरोधक जो है डिसलेक्सिया एक प्रकार का बीमारी है जो सोच अवरोधक है। प्रश्न संख्या 18 है, एक शिक्षिका दो एक समान गिलासों को प्रदर्शित करती है जो जूस की समान मात्रा से भरे हुए हैं। वह उन्हें दो भिन्न गिलासों में खाली करती है जिनमें से एक लंबा है और दूसरा चौड़ा है। वह बच्चों को उस गिलास को पहचान करने के लिए कहती है जिसमें जूस ज़्यादा है। बच्चे प्रत्युत्तर देते हैं कि लंबे गिलास में जूस ज़्यादा है। शिक्षिका के बच्चों को डैश कठिनाई है। ए विकेंद्रीकरण, बी पलटावी, सी समायोजन, डी अहम केंद्रिता। इसका सही उत्तर है बी पलटावी यानी रिवर्सिबिलिटी जो है ये शिक्षिका के बच्चों को कठिनाई है। प्रश्न संख्या 19 है, कौन सा तथ्योक्ति गेस्टाल्ट सिद्धांत पर आधारित है? ए संपूर्ण से अंश की तरफ बढ़ना, बी निश्चित से अनिश्चित की तरफ बढ़ना, सी मनोवैज्ञानिक से तर्कसंगत की तरफ बढ़ना, डी प्रेरण से निगमन की तरफ बढ़ना। तो इसका सही उत्तर है सी मनोवैज्ञानिक से तर्कसंगत की तरफ बढ़ना जो है वो गेस्टाल्ट सिद्धांत पर आधारित है। प्रश्न संख्या 20 है, प्रेरण निम्नलिखित किसकी एक कला है? एक कार्य योजना, बी रुचि पैदा करना, सी मस्तिष्क को नियंत्रित करना, डी सिलेबस के अनुसार पढ़ना। तो इसका सही उत्तर है बी रुचि पैदा करना। प्रेरण जो है वो रुचि पैदा करने की एक कला है। 21 है, जो बुद्धि सिद्धांत बुद्धि में सम्मिलित मानसिक प्रक्रियाओं और बुद्धि द्वारा लिए जा सकने वाले विविध रूपों को शामिल करता है वह है। ये बुद्धि का सार्वेंट सिद्धांत, बी थर्स्टन की प्राथमिक मानसिक योग्यताएं, सी स्पीयरमैन का जी कारक, डी स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रिरत्न सिद्धांत, त्रितंत्र सिद्धांत। तो इसका सही उत्तर है डी स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रितंत्र सिद्धांत। प्रश्न संख्या 22 है, किंडरगार्टन विधि का दूसरा नाम क्या है? ए बाल विधि, बी बालोद्यान शिक्षण पद्धति, सी प्रोजेक्ट पद्धति, डी मॉन्टेसरी मॉन्टेसरी पद्धति। इसका सही उत्तर है बी बालोद्यान शिक्षण पद्धति जो है किंडरगार्टन विधि का दूसरा नाम है। प्रश्न संख्या 23 है, मनोविज्ञान का आधुनिक अर्थ क्या है? ए मन का अध्ययन, बी चेतना का अध्ययन, सी आत्मा का अध्ययन, डी बर्ताव का अध्ययन। इसका सही उत्तर है बी मनोविज्ञान का आधुनिक अर्थ है चेतना का अध्ययन।
24 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से युग्म के सही होने की संभावना सबसे कम है? ए भाषा विचार पर आधारित है पियाजे, बी भाषा वातावरण में एक उद्दीपक है बी एफ स्किनर, सी बच्चे भाषा के बारे में निश्चित ज्ञान के साथ प्रवेश करते हैं चॉम्स्की, डी भाषा और विचार प्रारंभ में दो भिन्न गतिविधियां हैं वाइगोत्स्की। इसका सही उत्तर है बी भाषा वातावरण में एक उद्दीपक है बी एफ स्किनर, ये कम हो सही होने की संभावना इसकी सबसे कम है, बाकी ए सी और डी बिल्कुल सही है। प्रश्न संख्या 25 है, एक पाठ योजना है। एक ए विस्तृत कक्षा शिक्षण योजना, बी सभी पाठों का विवेचनात्मक मूल्यांकन, सी कठिनाई स्तर योजना सीट, डी छात्रों के लिए एक कंप्यूटर एप्लीकेशन। इसका सही उत्तर है ए विस्तृत कक्षा शिक्षा योजना, विस्तृत कक्षा शिक्षण योजना जो है एक पाठ योजना में शामिल है। प्रश्न संख्या 26 है, मनोविज्ञान की प्रयोगशाला सर्वप्रथम किस मनोवैज्ञानिक ने स्थापित की? A Squirrel, B Spearman, C Halls, D Wundt. तो इसका सही उत्तर है डी वुंट जो है वो पहले ऐसे मनोवैज्ञानिक हुए जिन्होंने मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित किया। प्रश्न संख्या 27 है, मनोवैज्ञानिक वाइगोत्स्की कहाँ के थे? ए जापान, बी रूस, सी फ्रांस, डी चीन। तो इसका सही उत्तर है बी मनोवैज्ञानिक वाइगोत्स्की रूस के थे। प्रश्न संख्या 28 है, व्यवहारिक बुद्धि का अर्थ है कि बुद्धि संस्कृति का उत्पाद होती है, यह किसका कथन है? A Sternberg, B Vygotsky, C Salovey, D Mayer. इसका सही उत्तर है ए स्टर्नबर्ग का ये कथन है कि व्यवहारिक बुद्धि का अर्थ है कि बुद्धि संस्कृति का उत्पाद होती है। प्रश्न संख्या 29 है, वीर पूजा की भावना जागृत होती है। ए किशोरावस्था में, बी बाल्यावस्था में, सी प्रौढ़ावस्था में, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए वीर पूजा की भावना जो है किशोर अवस्था में सबसे जागृत होती है, यानी 13 से 18 वर्ष के उम्र में ये सर्वाधिक जागृत होती है। प्रश्न संख्या 30 है, बच्चे फिल्म में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं, यह निष्कर्ष निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्य पर आधारित हो सकता है? A Albert Bandura, B Jean पियाजे, C Edward L Thorndike, D J B Watson. जिसका सही उत्तर है ए एल्बर्ट बटूरा का ये जो है निष्कर्ष है कि बच्चे फिल्म में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं, एल्बर्ट बडूरा।
प्रश्न संख्या थर्टी वन है, बुद्धि है। ए, एक स्वाभाविक मानसिक योग्यता, बी अंगीकार करने की एक क्षमता, सी सीखने की एक क्षमता, डी ये सभी। इसका सही उत्तर है ए, एक स्वाभाविक मानसिक योग्यता जो है वो बुद्धि है। प्रश्न संख्या थर्टी टू है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की भाषा का आकलन करते समय ए उनकी क्षमता और सीमाओं का ध्यान रखना चाहिए, बी उनके प्रति दया भाव रखना चाहिए, सी उन्हें प्रश्न संख्या में विशेष छूट मिलने चाहिए, डी उन्हें अधिक अंक देने का प्रयास करना चाहिए। इसका सही उत्तर है बी उनके प्रति दया भाव रखना चाहिए। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की भाषा का आकलन करते समय उनके प्रति दया का भाव रखना चाहिए। प्रश्न संख्या थर्टी थ्री है, दुबले पतले एवं क्षीण शरीर तथा कमजोर हृदय वाले बच्चे को कहा जाता है। ए समस्यात्मक बालक, बी अपंग बालक, सी पिछड़ा बालक, डी नाजुक बालक। इसका सही उत्तर है ए समस्यात्मक बालक। जो दुबले पतले हैं, कमजोर शरीर वाले हैं, कमजोर हृदय वाले बच्चे हैं, उनको समस्यात्मक बालक कहा जाता है। प्रश्न संख्या थर्टी फोर है, शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता प्राप्त व्यक्तियों को कहा जाता है। ए किशोर, बी प्रौढ़, सी वृद्ध, डी बालक। तो इसका सही उत्तर है थर्टी फोर का सही उत्तर है बी प्रौढ़। शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता प्राप्त व्यक्तियों को प्रौढ़ कहा जाता है। प्रश्न संख्या थर्टी फाइव है, शिक्षार्थी फैशन शो को देखकर मॉडल्स का अनुकरण करने की कोशिश करते हैं। इस प्रकार के अनुकरण को डैश कहा जा सकता है। एक सामाजिक अधिगम, बी सामान्यीकरण, सी प्राथमिक अनुकरण, डी गौण अनुकरण। इसका सही उत्तर है ए सामाजिक अधिगम। जो भी मॉडल्स है उनको देख करके शिक्षार्थी उनका पर जो है अनुकरण करने की कोशिश करते हैं, इसको सामाजिक अधिगम कहा जाता है। प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स है, यदि शिक्षार्थी पाठ के दौरान लगातार गलतियां करते हैं तो शिक्षक को ए गलतियां करने वाले शिक्षार्थियों की पहचान करनी चाहिए और उनके बारे में प्रचार से बात करनी चाहिए। बी गलतियां करने वाले शिक्षार्थियों को कक्षा से बाहर खड़ा कर देना चाहिए। सी अनुदेशन, कार्य, समय सारणी अथवा बैठने की व्यवस्था में परिवर्तन करना चाहिए। डी पाठ को कुछ समय के लिए छोड़ देना चाहिए और कुछ समय के बाद वापस जाना चाहिए। इसका सही उत्तर है सी अनुदेशन, कार्य, समय सारणी अथवा बैठने की व्यवस्था में परिवर्तन करना चाहिए अगर यदि शिक्षार्थी पाठ के दौरान लगातार गलतियां करते हैं तो।
प्रश्न संख्या थर्टी सेवन है, ब्लूम की टेक्सोनॉमी डैश की पदानुक्रमिक व्यवस्था है। ए पाठन कौशल, बी संज्ञात्मक उद्देश्य, डी उपलब्धि लक्ष्यों, डी पाठचर्या संबंधी घोषणाओं। तो इसका सही उत्तर है डी पाठचर्या संबंधी घोषणाएं ब्लूम की टेक्सोनॉमी की पदानुक्रमिक व्यवस्था है। प्रश्न संख्या थर्टी एट है, निम्नलिखित में से कौन मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? ए शिक्षक की डायरी, बी उद्देश्य, सी ज्ञानार्जन अनुभव, डी मूल्यांकन कार्ड। तो इसका सही उत्तर है ए शिक्षक की डायरी। ये मूल्यांकन से संबंधित नहीं है, बाकी उद्देश्य, ज्ञानार्जन अनुभव और मूल्यांकन कार्ड ये संबंधित है। प्रश्न संख्या थर्टी नाइन है, मनः स्नायु विकृति के रोग का लक्षण है। ए भय, बी आशंका, सी रोग, डी कष्ट। तो इसका सही उत्तर है बी आशंका। जो मनः स्नायु विकृति रोग से जो है प्रभावित है उनमें आशंका की हमेशा लक्षण रहता है, वो आशंका से ग्रसित रहते हैं। और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है फोर्टी नंबर, छात्रों में चोरी करने की आदत को कैसे दूर किया जा सकता है? ए बालकों को पारितोषिक देकर, बी उदाहरण देकर, सी ताड़ना देकर, डी सजा देकर। तो इसका सही उत्तर है बी उदाहरण देकर के जो है वो बच्चों में चोरी की आदत को दूर, छात्रों में चोरी की आदत को दूर किया जा सकता है। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।